आपके नाम का पहला अक्षर खोल देगा आपकी पोल। प्रिय मित्रों, किसी को जानने समझने के लिए एक मुलाकात जरूरी होती है। हम किसी से बिना मिले उसके व्यक्तित्व का पता नहीं लगा सकते। ये तो किसी भी व्यक्ति का एक सामाजिक और सामान्य पहलू हुआ, लेकिन jyotish Shastra के अनुसार भी एक विधा है जिसे जानकर किसी के भी व्यक्तित्व को समझा जा सकता है। ऐसी ही एक विधा है व्यक्ति के पहले अक्षर को जानकर उसके व्यक्तित्व का पता लगाना। आज हम आपको आपके नाम के शुरुआती अंग्रेजी अल्फाबेट के अनुसार किसी का व्यक्तित्व क्या कहता है इस बारे में बताएंगे। प्रिय मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप लोग भी चाहते हैं कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आप लोगों पर बना रहे तो इस वीडियो को डोट एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल नोटिफिकेशन को अवश्य दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो आइए जानते हैं। नंबर एक ए इस अक्षर के लोग काफी मेहनती और धैर्यवान होते हैं। ये आकर्षक व्यक्तित्व के धनी होते हैं और इन्हें ऐसे ही लोग पसंद आते हैं। इनमें खुद को किसी भी परिस्थिति में ढालने की गजब की क्षमता होती है। इन्हें यूनिक चीजें ही पसंद आती है। ये खुद भी भीड़ से अलग ही दिखना चाहते हैं। ये अपने करियर और काम को अंजाम देने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं और अपना लक्ष्य पाकर रहते हैं। रोमांस से ये थोड़ी दूरी बनाए रहते हैं। ये लोग प्यार और करीबी रिश्तों को अहमियत देते हैं। ऐसे नाम वाले लोग हिम्मती भी काफी होते हैं। अगर इनकी कमियों की बात की जाए तो ये लोग स्वभाव से गुस्सैल होते हैं। नंबर दो बी जिनका नाम बी अक्षर से शुरू होता है वे अपनी जिंदगी में नए नए रास्ते तलाशने में यकीन रखते हैं। अपने लक्ष्य को चुनकर उस पर आगे बढ़ा इन्हें अच्छा नहीं लगता। बी अक्षर वाले लोग जरा संकोची स्वभाव के होते हैं। काफी सेंसिटिव नेचर के होते हैं। ये जल्दी किसी से नहीं घुलते मिलते। इनके जीवन के कई ऐसे राज होते हैं जो इनके करीबी को भी नहीं पता होता। ये ज्यादा दोस्त नहीं बनाते हैं, लेकिन जिन्हें बनाते हैं उनके साथ सच्चे होते हैं। रोमांस के मामले में ये थोड़े खुले होते हैं। प्यार का इजहार ये कर लेते हैं। प्यार को लेकर ये धोखा भी खूब खाते हैं। इन्हें खुद पर कंट्रोल रखना आता है। खूबसूरत चीजों के ये दीवाने होते हैं। नंबर तीन सी नाम के लोगों को हर क्षेत्र में खूब सफलता मिलती है। इनका चेहरा काफी आकर्षक होता है और दूसरा काम के मामले में भी भाग्य इनके साथ हमेशा रहता है। इन्हें आगे बढ़े से कोई रोक नहीं सकता है। अच्छी सूरत तो भगवान देते ही हैं, इन्हें अच्छे दिखने में ये खुद भी कभी कोई कसर नहीं छोड़ते।
सी नाम वाले दूसरों के दुख दर्द के साथ साथ चलते हैं। खुशी में ये शरीक हो या न हो, लेकिन किसी के गम में आगे बढ़कर ये उनकी मदद करते हैं। सी नाम वालों के लिए प्यार के महत्व की बात करें तो ये जिन्हें पसंद करते हैं उनके बेहद करीब हो जाते हैं। यदि इन्हें अपने हिसाब के कोई न मिले तो मस्त होकर अकेले भी रह लेते हैं। वैसे स्वभाव से ये काफी भावुक होते हैं। नंबर चार, डी नाम वाले लोगों को हर मामले में अपार सफलता हाथ लगती है। कभी भाग्य साथ न भी दे तो उन्हें विचलित नहीं होना चाहिए, क्योंकि उनकी जिंदगी में आगे चलकर सारी खुशियां लिखी होती हैं। लोगों की बात पर ध्यान न देकर अपने मन की करना ही इन्हें भाता है। जो ठान लेते हैं ये उसे करके ही मानते हैं। इन्हें सुंदर या आकर्षक दिखने के लिए बनने संवरने की जरूरत नहीं होती। ये लोग बॉर्न स्मार्ट होते हैं। किसी की मदद करने में ये कभी पीछे नहीं रहते। यहाँ तक ये भी नहीं देखते कि जिनकी मदद के लिए उन्होंने अपना हाथ आगे बढ़ाया है वह उनके दुश्मन की लिस्ट में है या दोस्त की लिस्ट में। डी नाम के लोग प्यार को लेकर काफी जिद्दी होते हैं। जो इन्हें पसंद हो उन्हें पाने के लिए या फिर उनसे रिश्ता निभाने में कोई कसर नहीं छोड़ते। रिश्ते निभाने के मामले में ये बहुत विश्वासी होते हैं। नंबर पाँच, ई नाम वाले मुंहफट किस्म के होते हैं। हंसी मजाक की जिंदगी जीना इन्हें पसंद है। इन्हें अपने इच्छा अनुरूप सारी चीजें मिल जाती हैं। जो इन्हें टोका टाकी करे उनसे तुरंत ही किनारा कर लेते हैं। इस नाम के लोग जिंदगी को बेतरतीब जीना पसंद नहीं करते। इन्हें सारी चीजें सलीके और सुव्यवस्थित रखना ही पसंद है। प्यार को लेकर ये लोग उतने संजीदा नहीं रहते, इसलिए इनसे रिश्ते पीछे छूटने का किस्सा लगा ही रहता है। शुरुआत में ये दिलफेंक आशिक की तरह व्यवहार करते हैं, क्योंकि इनका दिल कब किस पर आ जाए कह नहीं सकते। लेकिन एक सच यह भी है कि जिन्हें ये फाइनली दिल में बिठा लेते हैं उनके प्रति पूरी तरह से सच्चे हो जाते हैं। नंबर छः, एफ नाम वाले लोग काफी जिम्मेदार किस्म के होते हैं। इन्हें अकेले रहना काफी भाता है। ये स्वभाव से काफी भावुक होते हैं। हर चीज को लेकर ये बेहद कॉन्फिडेंट होते हैं। सोच समझकर ही खर्च करना चाहते हैं। ये जीवन में हर चीज इनका काफी बैलेंसिंग होता है। इन लोगों को प्यार की काफी अहमियत होती है। ये खुद भी सेक्सी और आकर्षक होते हैं और ऐसे लोगों को ही पसंद भी करते हैं। रोमांस तो समझिए कूट कूट कर इनमें भरा होता है। नंबर सात, जी इस अक्षर के नाम के लोग दूसरों की मदद के लिए हमेशा ही खड़े होते हैं। ये खुद को हर परिस्थितियों में ढाल लेते हैं। ये चीजों को गोलमोल करके पेश करना पसंद नहीं करते, क्योंकि इनका दिल बिल्कुल साफ होता है। अपने किए से जल्द सबक लेते हैं और फूंक फूंक कर कदम आगे बढ़ाते हैं। ये प्यार को लेकर ईमानदार होते हैं। प्यार के मामले में ये समझदारी और धैर्य से काम लेते हैं। कमिटमेंट से पहले किसी पर बेवजह खर्च करना इनके लिए बेकार का काम है।
नंबर आठ, एच इस अक्षर के नाम वाले लोगों के लिए पैसे काफी मायने रखते हैं। ये लोग स्वभाव से काफी हंसमुख होते हैं, इसलिए इनके आसपास का माहौल भी एकदम हल्का फुल्का रहता है। ये लोग दिल के सच्चे होते हैं, काफी रॉयल नेचर के होते हैं और मस्त मौला होकर जीवन गुजारना पसंद करते हैं। झटपट निर्णय लेना इनकी काबिलियत है और दूसरों की मदद के लिए आधी रात को भी ये तैयार होते हैं। प्यार का इजहार करना इन्हें नहीं आता, लेकिन जब ये प्यार में पड़ते हैं तो जी जान से करते हैं। अपने मान सम्मान को लेकर ये काफी चिंतित होते हैं। नंबर नौ, आई इस अक्षर के नाम वाले लोग कलाकार किस्म के होते हैं। न चाहते हुए भी ये लोगों के आकर्षण का केंद्र बने रहते हैं। हालांकि मौका पड़े तो इन्हें अपनी बात पलटने में पल भर भी नहीं लगता और इसके लिए वे यह नहीं देखते कि सही का साथ दे रहे हैं या फिर गलत का। इनके हाथ तो काफी कुछ लगता है, लेकिन उन चीजों के हाथ से फिसलने में भी देर नहीं लगती। ये लोग प्यार के भूखे होते हैं। आपको वैसे लोग अपनी ओर खींच पाते हैं जो हर काम को काफी सोच विचार के बाद ही करते हैं। स्वभाव से संवेदनशील और दिखने में बेहद सेक्सी होते हैं। नंबर दस, जे इस अक्षर के नाम वाले लोग चंचल स्वभाव के होते हैं। लोग इनसे काफी चिढ़ते हैं क्योंकि इनमें अच्छे गुणों के साथ साथ खूबसूरती का भी सामंजस्य होता है। यह लोग जो करने की ठान लेते हैं उसे करके ही मानते हैं। पढ़े लिखने में थोड़ा पीछे ही रहते हैं, लेकिन जिम्मेदारी की बात करें तो सबसे आगे खड़े रहेंगे ये। इन लोगों के चाहने वाले कई होते हैं। हमसफर के रूप में ये जिन्हें मिल जाएं समझिए खुशनसीब हैं। वह जीवन के हर मोड़ पर ये लोग साथ निभाते हैं। नंबर ग्यारह के इन लोगों को हर चीज में परफेक्शन चाहिए, चाहे बेडशीट के बिछाने का तरीका हो या फिर ऑफिस की फाइलें, सारी चीजें इन्हें सेट चाहिए। दूसरों से हटकर चलना इन्हें भाता है। पैसे कमाने के मामले में भी ये काफी आगे चलते हैं। स्वभाव से ये रोमांटिक होते हैं। अपने प्यार का इजहार खुलकर करना इन्हें खूब आता है। इन्हें स्मार्ट और समझदार साथी चाहिए और जब तक ऐसा कोई न मिले तब तक किसी एक पर टिकते नहीं ये। नंबर बारह एल ये लोग काफी चार्मिंग होते हैं। इन्हें बहुत ज्यादा पाने की तमन्ना नहीं होती, बल्कि छोटी मोटी खुशियों से ये खुश रहते हैं। पैसों को लेकर समस्या बनती है, लेकिन किसी न किसी रास्ते इन्हें हल भी मिल जाता है। लोगों के साथ प्यार से पेश आते हैं ये। कल्पनाओं में जीते हैं और अपने परिवार को अपने जीवन का अहम हिस्सा मानते हैं। स्वभाव से बेहद ही रोमांटिक होते हैं ये। वैसे सच तो यह है कि अपनी काल्पनिक दुनिया का जिक्र ये अपने हमसफर तक से करना नहीं चाहते। प्यार के मामले में ये आदर्शवादी होते हैं।
नंबर तेरह एम इस अक्षर के नाम वाले लोग बातों को मन में दबाने वाली प्रवृत्ति के होते हैं। कहते हैं ऐसा नेचर कभी कभी दूसरों के लिए खतरनाक भी साबित हो जाता है। चाहे बात कड़वी हो, यदि खुलकर कोई कह दे तो बात वहीं खत्म हो जाती है, लेकिन बातों को मन रखकर चलने से नतीजा अच्छा नहीं रहता। ऐसे लोगों से उचित दूरी बनाए रखना बेहतर है। इनका जिद्दी स्वभाव कभी कभार इन्हें खुद परेशानी में डाल देता है। वैसे अपनी फैमिली को ये बेहद प्यार करते हैं। खर्च करने से पहले ज्यादा सोच विचार नहीं करते। सबसे बेहतर की और ये ज्यादा आकर्षित होते हैं। प्यार की बात करें तो ये संवेदनशील होते हैं और जिस रिश्ते में पड़ते हैं उसमें डूबते चले जाते हैं और इन्हें ऐसा ही साथी भी चाहिए जो इनसे जी जीन से प्यार करे। नंबर चौदह एन ये लोग काफी खुले विचारों के होते हैं। ये कब क्या करेंगे इसके बारे में ये खुद भी नहीं जानते। बेहद महत्वाकांक्षी होते हैं। काम के मामले में परफेक्शन की चाहत इनमें होती है। आपके व्यक्तित्व में ऐसा आकर्षण होता है जो सामने वालों को खींच लाता है। ये दूसरों से पंगे लेने में ज्यादा देर नहीं लगाते। इन्हें आधारभूत चीजों की कभी कोई कमी नहीं रहती और आर्थिक दृष्टि से संपन्न होते हैं। कभी कभार फ्लर्ट चलता है, लेकिन प्यार में वफादारी करना इन्हें आता है। स्वभाव से रोमांटिक और रिश्तों को लेकर बेहद संवेदनशील होते हैं ये। नंबर पंद्रह ओ इस अक्षर के नाम के लोगों के स्वभाव की बात करें तो बता दें कि इनका दिमाग काफी तेज दौड़ता है। ये बोलते कम हैं और करते ज्यादा हैं। शायद यही वजह है कि ये जल्दी ही उन हर ऊंचाइयों को छू लेते हैं जिनका ख्वाब ये देखा करते हैं। इन सब के बावजूद समाज के साथ चलना इन्हें पसंद है। जीवन के हर क्षेत्र में सफल होते हैं। प्यार की बात करें तो ये ईमानदार किस्म के होते हैं। साथी को धोखा देना इन्हें पसंद नहीं और ऐसा ही उनसे भी अपेक्षा रखते हैं जिससे कमिटमेंट हो गया, बस पूरी जिंदगी उस पर न्योछावर करने को तैयार रहते हैं ये। नंबर सोलह पी से शुरू होने वाले नाम के लोग उलझनों में फंसे रहते हैं। वैसे ये चाहते कुछ हैं और होता कुछ अलग ही है। काम को परफेक्शन के साथ करते हैं। इनके काम में सफाई और खरापन साफ झलकती है। खुले विचार के होते हैं ये। अपने आसपास के सभी लोगों का ख्याल रखते हैं और सबको साथ लेकर चलना चाहते हैं। हाँ, कभी कभार अपने विचार दूसरों पर थोपने के कारण इन्हें नुकसान भी पहुंचता है। प्यार की बात करें तो सबसे पहले ये अपनी छवि से प्यार करते हैं। इन्हें खूबसूरत साथी खूब भाता है। कभी कभार अपने साथी से ही दुश्मनी भी पाल लेते हैं, लेकिन चाहे लड़ते झगड़ते सही साथ उनका कभी नहीं छोड़ते हैं।
नंबर सत्रह, क्यों इन लोगों को जीवन में ज्यादा कुछ पाने की इच्छा नहीं होती, लेकिन नसीब इन्हें देता सब है। ये स्वभाव से सच्चे और ईमानदार होते हैं, नेचर से काफी क्रिएटिव होते हैं। ये अपनी ही दुनिया में खोए रहते हैं। प्यार की बात करें तो ये अपने साथी के साथ नहीं चल पाते। कभी विचारों में तो कभी काम में असमानता इन्हें झेलना ही पड़ता है। वैसे आपके प्रति लोगों को आकर्षण आसानी से हो जाता है। नंबर अठारह आर इस अक्षर के नाम वाले लोग ज्यादा सोशल लाइफ जीना पसंद नहीं करते। हालांकि फैमिली इनके लिए मायने रखती है और पढ़ा लिखना इन्हें नहीं भाता। जो भीड़ करे उसे करने में इन्हें मजा नहीं आता। ये तो वह काम करना चाहते हैं जिसे कोई नहीं कर सकता। इस नाम के अक्षर वाले लोग काफी तेजी से आगे बढ़ते हैं और धन दौलत की कोई कमी नहीं रहती। अपने से ऊपर सोच समझ और बुद्धि वाले लोग इन्हें आकर्षित करते हैं। दिखने में खूबसूरत और कोई ऐसा जिस पर आपको गर्व हो उनकी ओर आप खींचे चले जाते हैं। वैसे वैवाहिक जीवन में उठापटक लगा ही रहता है। नंबर 19 एस नाम वाले लोग काफी मेहनती होते हैं। ये बातों के इतने धनी होते हैं कि सामने वाला इनकी ओर आकर्षित हो ही जाता है। दिमाग से तेज और सोच विचार कर काम करते हैं ये। इन्हें अपनी चीजें शेयर करना पसंद नहीं। ये दिल से बुरे नहीं होते, लेकिन उनके बातचीत का अंदाज इन्हें लोगों के सामने बुरा बना देता है। प्यार के मामले में ये शर्मीले होते हैं। आप सोचते बहुत हैं, लेकिन प्यार के लिए कोई पहल करना नहीं आता। प्यार के मामले में ये सबसे ज्यादा गंभीर होते हैं। नंबर 20 टी नाम वाले लोग खर्च के मामले में एकदम खुले हाथ वाले होते हैं। चार्मिंग दिखने वाले ये लोग खुशमिजाज भी खूब रहते हैं। मेहनत करना इन्हें उतना अच्छा नहीं लगता, लेकिन पैसों की कभी कमी नहीं होती इन्हें। अपने दिल की बात किसी से जल्दी शेयर नहीं करते ये। प्यार की बात करें तो रिश्तों को लेकर काफी रोमांटिक होते हैं, लेकिन बातों को गुप्त रखने की आदत भी इनमें होती है। नंबर 21 यू इस अक्षर के नाम वाले लोग कोशिश तो बहुत कुछ करने की करते हैं, लेकिन इनका काम बिगड़ते भी देर नहीं लगती। किसी का दिल कैसे जीतना है वह इनसे सीखना चाहिए। दूसरों के लिए किसी भी तरह ये वक्त निकाल ही लेते हैं। ये बेहद होशियार होते हैं, कभी पीछे मुड़कर नहीं देखते। आप चाहते हैं कि आपका साथी हमेशा भीड़ में अलग न जाए, वह साथ न भी हो तो आप हर वक्त उन्हीं के ख्यालों में डूबे रहना पसंद करते हैं। अपनी खुशी से पहले साथी की खुशियों का ध्यान रखते हैं ये।
नंबर 22 वी नाम वाले लोग स्वभाव से थोड़े ढीले होते हैं। इनके मन को जो भाता है वही काम करते हैं। दिल के साफ होते हैं, लेकिन अपनी बातें किसी से शेयर करना इन्हें पसंद नहीं होता। बंदिशों में रखकर इनसे आप कुछ नहीं करा सकते। बात प्यार की करें तो ये अपने प्यार का इजहार कभी नहीं करते। जिन बातों का कोई अर्थ नहीं या यूं कहिए कि हंसी ठाके में कही गई बातों से भी आप काफी गहरी बातें निकाल ही लेते हैं। कभी भी ये बातें आपके लिए ही मुसीबत खड़ी कर देती हैं। नंबर तेईस डब्ल्यू इस अक्षर के नाम के लोग संकुचित दिल के होते हैं। एक ही ढर्रे पर चलते हुए ये बोर भी नहीं होते। ईगो वाली भावना तो इनमें कूट कूट कर भरी होती है। ये जहां रहते हैं वहीं अपनी सुनाने लग जाते हैं, जिससे सामने वाला इंसान इनसे दूर भागने लगता है। हालांकि हर मामले में सफलता इनकी मुट्ठी तक पहुंच ही जाती है। प्यार की बात करें तो ये न न करते हुए ही आगे बढ़ते हैं। हालांकि इन्हें ज्यादा दिखावा पसंद नहीं और अपने साथी को उसी रूप में स्वीकार करते हैं जैसा वह वास्तव में है। नंबर 24 एक्स इस अक्षर के नाम वाले लोग जरा अलग स्वभाव के होते हैं। ये हर मामले में परफेक्ट होते हैं, लेकिन न चाहते हुए भी गुस्से के शिकार हो ही जाते हैं। ये इन्हें काम को स्लो करना पसंद नहीं, फटाफट निपटाने में ही यकीन रखते हैं। ये बहुत जल्दी चीजों से बोरियत हो जाती है। इन्हें ये क्या करने वाले हैं इस बात का पता इन्हें खुद भी नहीं होता। प्यार के मामले में फ्लर्ट करना इन्हें ज्यादा पसंद है। कई रिश्तों को एक साथ लेकर आगे चलने की हिम्मत इनमें होती है। नंबर 25 वाई इस अक्षर के नाम वाले लोगों से कभी भी सलाह लें, आपकी सही रास्ता ही दिखाएंगे। वह खर्च के लिए कभी सोचते नहीं, बस खाना अच्छा मिले तो हमेशा खुश रहेंगे। अच्छी पर्सनैलिटी के बादशाह होते हैं, लोगों को दूर से ही पढ़ लेते हैं ये। इन्हें ज्यादा बातचीत करना पसंद नहीं। धन दौलत नसीब तो होती है, लेकिन इन्हें पाने में वक्त लग जाता है। बात प्यार की करें तो इन्हें अपने साथी की कोई बात याद नहीं रहती। हालांकि सच्चे, खुले दिल और रोमांटिक नेचर के होने के कारण इनकी हर गलती माफ भी हो जाती है। नंबर 26 जेड इस अक्षर के नाम वाले लोग दूसरों से काफी जल्दी घुल मिल जाते हैं। गंभीरता इनके स्वभाव में है, लेकिन बड़े ही कूल अंदाज में ये सारे काम करते हैं। जो बोलते हैं साफ बोलते हैं और जिंदगी को एंजॉय करना इन्हें आता है। न मिलने वाली चीजों पर रोने की बजाय उसे छोड़कर आगे बढ़ा इन्हें पसंद है। इन्हें दिखावा करना पसंद नहीं। इनकी सादगी को देख इन्हें बेवकूफ समझना बहुत बड़ी बेवकूफी होगी। स्वभाव से ये रोमांटिक होते हैं। आपकी ओर कोई भी बड़ी आसानी से अट्रैक्ट हो जाता है। अपने प्यार के सामने आप किसी को अहमियत नहीं देते।
दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें। जय श्री कृष्णा दोस्तों।